बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबसे मिलते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है और मैं आपके उज्जवल भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में Bharatiya Janata Party की शानदार जीत हुई और उसके बाद देश में एक नए परिवर्तन की शुरुआत हुई है। आप तो देख ही रहे हैं कि हमारे देश में इन्फ्लेशन का रेट एक समय 18% तक चला गया था, हाईएस्ट इन the world, वो 2.84% पे आया है। महंगाई कम हुई है और विकास के कामों की जोरों में शुरुआत हुई है। मैं इंफ्रास्ट्रक्चर का, रोड का मंत्री हूँ। हमारे क्षेत्र में करीब 2,40,000 करोड़ के काम बंद पड़े थे, उसमें से 1,80,000 करोड़ रुपए के काम लगभग चालू हो गए हैं। एक समय मुश्किल से 3 किलोमीटर भी एवरेज हमको पर डे हम काम नहीं कर पा रहे थे, पर हमने आने वाले 2 साल के लिए 30 किलोमीटर पर डे का टारगेट रखा है। काफ़ी कामों की शुरुआत हुई है और देश आगे जा रहा है। देश की इकोनॉमी मजबूत हो रही है, एक्सपोर्ट बढ़ाने की हमारी कोशिश है, इंपोर्ट कम करने की कोशिश है। हमारे देश में इन्वेस्टमेंट फिर से आ रही है और लोग बड़ी आशा और उमंग के साथ देश की तरफ देख रहे हैं। नए आने वाली सरकार विकास की प्रायोरिटी को लेकर चल रही है और निश्चित रूप से जो एफडीआई है वो चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर में हो, चाहे डिफेंस में हो, चाहे अलग अलग क्षेत्र में हो, हम सबको इनकरेज कर रहे हैं। जो डिसीजन प्रोसेस है वो फास्ट हो रही है। हम लोग चाहते हैं कि हमारे दुनिया से सभी लोग हमारे देश में आए, नई नई टेक्नोलॉजी आए। डिजिटल इंडिया ये प्रधानमंत्री की सोच है और इतना ही नहीं तो मेक इन इंडिया, जो चीज़ हम बाहर से लाते हो हमारे देश में हम बनाएंगे। और मेरा विश्वास है कि अब शिपिंग सेक्टर में मैं भी लगातार लोगों को कह रहा हूँ कि हवर क्राफ्ट है, सी प्लेन है, सबको हमने अनुमति दी है, सबको हम मदद कर रहे हैं। हम वाटर टर्मिनल बना रहे हैं, बस पोर्ट बना रहे हैं, जैसे एयरपोर्ट जैसे बस पोर्ट और वाटर पोर्ट बनेंगे। हम इनलैंड वाटरवेज को प्रायोरिटी दे रहे हैं। हमारे यहाँ बहुत बड़े प्रमाण पर एक बहुत अच्छा परिवर्तन विकास की ओर लेकर हम जा रहे हैं महाराष्ट्र में। और इसके साथ साथ हमारे यहाँ जो चुनाव हुए हैं उन सब चुनाव में, विधानसभा के चुनाव में पार्टी को बहुत अच्छी सफलता मिली है। मेरा विश्वास है कि अब जम्मू कश्मीर और झारखंड में भी चुनाव हो रहे हैं। जैसे महाराष्ट्र और हरियाणा में हमको अच्छी सफलता मिली है, वैसे जम्मू कश्मीर और झारखंड में भी मिलेगी। देश तेजी से बदल रहा है। देश आशा, अपेक्षा और उमंग के साथ नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व को उसके विश्वास रखकर एक विकास की अपेक्षा कर रहा है। हमने ग्रामीण स्वच्छता अभियान की शुरुआत जोरों से की है और इतना ही नहीं तो इन सब अभियानों में लोगों का सहभाग भी बढ़ा है।
प्रधानमंत्री सांसद जो है उसमें प्रधानमंत्री ने सभी सांसदों को अपील किया कि सांसद एक एक आदर्श गांव को तैयार करें और कार्य की शुरुआत करें और कम से कम अपने रेजिम में कम से कम 3 आदर्श गांव तैयार करके दिखाएं। अगर ये आदर्श गांव तैयार होंगे तो देश के लिए एक दिशा मिलेगी। वैसे विधायकों ने भी अपने क्षेत्र में इन गांवों को चयन करके इस प्रकार का काम करना चाहिए। केवल सरकार के ऊपर नहीं तो हमने भी मिलकर विकास के लिए अनेक योजनाएं लानी चाहिए, यही उनकी सोच है। मेरा विश्वास है कि आने वाले दिनों में बहुत बड़े बड़े परिवर्तन हुए हैं। जब हमारे यहाँ कश्मीर में हादसा हुआ तो प्रधानमंत्री जी ने तुरंत 3 दिन के अंदर 1000 करोड़ रुपए दे दिए। मुझे जब मौका मिला तब मैं गया तो वहाँ मैंने 250 करोड़ रुपए रोड के लिए दिए। सभी डिपार्टमेंट ने वहाँ मदद की है। जब भी कोई ऐसा नैसर्गिक आपदा आती है तो कोई भी देश का पार्ट हो, कोई कहीं की भी जनता हो, उनके पीछे पूरी ताकत से खड़े रहने का काम हमारी सरकार ने किया है। हमारी सरकार निरंतर प्रगति और विकास की ओर जा रही है। गांव, गरीब, मजदूर, किसान के कल्याण के बारे में सोच रही है। जो नए नए चीज़ों में जो परिवर्तन करने चाहिए उसके लिए प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में परिवर्तन की प्रक्रिया शुरू हुई है। प्लानिंग कमीशन की एक सोच थी, उसका पर्याय क्या होगा इसके ऊपर मंथन हुआ है और जल्दी ही प्रधानमंत्री उसके समूचे अच्छे स्वरूप में ये लोगों के सामने रखेंगे, ये मेरा विश्वास है। ऐसी अनेक बातें हैं। कोल के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया। पावर सेक्टर की हालत बहुत खराब है, पर कोल के बारे में भी सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद सरकार ने तुरंत अध्ययन करके अध्यादेश निकाला और मेरा विश्वास है कि आने वाले 1 साल 1.5 साल में हिंदुस्तान में कोल का प्रोडक्शन बहुत बढ़ेगा और कोल की किल्लत नहीं रहेगी। लगातार गैस के बारे में, कीमतों के बारे में प्रश्न था, जटिल सवाल थे। हमारे सरकार ने ट्रांसपेरेंट तरीके से इन सब सवालों को सुलझाया। इकोनॉमिक रिफॉर्म का अर्थ यही है कि हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर हो, हमारा पेट्रोलियम गैस का सेक्टर हो, हमारा कोल का सेक्टर हो, हमारा पावर का सेक्टर हो, इसमें अगर समुचित निर्णय अगर सरकार करती है जो इंडस्ट्री को आगे लेकर जाने वाली है तो मुझे लगता है बहुत बड़ा फायदा होगा। बीच में लैंड एक्विजिशन के कारण और फॉरेस्ट और एनवायरनमेंट क्लियरेंसेस के कारण बहुत दिक्कतें आई थी। हमारे देश की प्रगति भी हमको चाहिए और उसके साथ देश में इकोलॉजी और एनवायरनमेंट भी चाहिए। हम दोनों का समन्वय करके देश को आगे ले जाना चाहते हैं। देश का विकास भी हो और इकोलॉजी और एनवायरनमेंट का भी प्रोटेक्शन हो। हमारी सोच एक्सेंट्रिक नहीं है। हम दोनों को मिलकर साथ साथ हाथ में हाथ रखकर काम करना चाहते हैं। बेरोजगारों को रोजगार देने की क्षमता देश में बढ़ाने के लिए स्किल डेवलपमेंट जैसे प्रोग्राम प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में शुरू हुए हैं। 25 सितंबर को दीनदयाल जी को स्मरण करते हुए हमने दीनदयाल उपाध्याय कौशल्य विकास योजना की शुरुआत मैंने ग्रामीण क्षेत्र में शुरू की और वेंकैया जी ने शहरी क्षेत्र में शुरू की है। मेरा विश्वास है कि इससे 2020 तक दुनिया को 4 करोड़ 70 लाख स्किल्ड मैन पावर लगने वाली है।
जिस प्रकार से हमारे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स ने दुनिया में लीड लेकर एक बड़ा काम किया है और रोजगार भी मिला और देश के विकास में उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, उसी प्रकार से इस स्किल डेवलपमेंट के कार्य को हम प्राथमिकता दे रहे हैं और हमारे स्किल डेवलपमेंट से ट्रेन हुए लड़के 2020 तक 4 करोड़ 70 लाख जो अपॉर्चुनिटीज़ है उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा अवसर भारतीय युवाओं को मिलेगा और इसके कारण दुनिया में एक नए रोजगार का साधन भारतीय युवकों को मिलेगा। इसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं। हम लोग लगातार सिंचाई के क्षेत्र को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और हम सबकी आस्था जो गंगा है, जो गंगा हमारे देश की इतिहास, संस्कृति और विरासत की प्रतीक है, उसके बारे में भी योजना हमने बनाई है। उसके ऊपर भी जोरों से काम शुरू हुआ है। मेरा विश्वास है कि आने वाले कुछ सालों में अविरल निर्मल गंगा का सपना हम पूरा करेंगे। जो राम सेतु का हमारा आस्था का प्रश्न था, मैं खुद वहां जाकर आया हूं और राम सेतु के 4-5 ऑप्शंस हमारे सामने राइट को हमने अपॉइंट किया था, उनने स्टडी करके दिए हैं और जल्दी ही हम प्रधानमंत्री को और कैबिनेट को ये रखेंगे और उसके बाद में उचित निर्णय होगा। हमारा देश सभी क्षेत्रों में अब आगे जा रहा है। अमेरिका हो, ऑस्ट्रेलिया हो, जापान हो, चाइना हो, अलग अलग देशों के साथ हमारा सहयोग बढ़ रहा है। नेपाल के साथ हमारे जो छोटे छोटे राष्ट्र है जो हमारे नज़दीक है, उनके साथ भी अच्छे संबंध करके वहाँ भी हम विकास के लिए नई नई बातें लेकर आ रहे हैं। देश आगे जा रहा है और देश के प्रधानमंत्री ने जो काम किया है, जो सम्मान उनको पूरे वर्ल्ड में मिल रहा है, उसको देखते हुए भारत की माँ, भारत की गर्दन भी अभिमान से आगे खड़ी हुई है। भारतीयों का भी अभिमान बढ़ा है। देश आगे जा रहा है, भारत का स्वाभिमान बढ़ रहा है, भारतीयों की इज्जत और प्रतिष्ठा बढ़ रही है। देश तरक्की और विकास की ओर तेजी से दौड़ रहा है। ये बातें निश्चित रूप से आप सबके लिए बहुत आनंद की है। मेरा विश्वास है आप सबकी शुभकामनाएं, शुभेच्छाएं और आशीर्वाद हमारे साथ है और उसको आगे लेकर हम निश्चित रूप से आगे जाएंगे, ये मेरा दृढ़ विश्वास है। मैं फिर से एक बार राष्ट्र के पुनर्निर्माण के कार्य में जो काम हम कर रहे हैं और इसके साथ politics is instrument of socio economic reform, इस बात पर विश्वास रखकर गांव, गरीब, मजदूर, किसान और देश के लिए विकास की नई नई योजना लेकर जो काम कर रहे हैं, उससे निश्चित रूप से हमारे भारतीय जो विदेशों में बसे हैं उनको भी बहुत आनंद हो रहा है। आपकी अपेक्षाएं, आपकी आशाएं, आपकी आकांक्षाएं हम निश्चित रूप से पूरी करने की कोशिश करेंगे और हिंदुस्तान को सुखी, समृद्ध, संपन्न और शक्तिशाली बनाएंगे। भय, भूख, आतंक और भ्रष्टाचार से मुक्त बनाएंगे और दुनिया की एक ताकतवान शक्ति के रूप में हिंदुस्तान को हम आगे ले जाएंगे। यही विश्वास मैं आपको देना चाहता हूं। मैं आपको फिर से एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय।